दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे radicle के रेड कॉइन के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 4.4 USD से ऊपर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा क्विक पंप वापस से इसकी प्राइस में कल से अभी तक देखने को मिला है। कल से अभी तक ऑलमोस्ट 50% से ज़्यादा का क्विक पंप इसकी प्राइस में देखने को मिला और अभी भी एक अच्छे लेवल को मेंटेन किया हुआ है। और पिछले 8 से 10 दिनों से इस कॉइन में रेगुलर ब्रेकआउट्स हो रहे हैं। इससे पहले 2-3 दिन पहले हमने आपको इस कॉइन से रिलेटेड अपडेटेड लेवल शेयर किए थे, टारगेट बताए थे। वो टारगेट्स इस कॉइन ने उस टाइम पर भी हिट किए थे और अभी उससे भी ऊपर वाले लेवल पर प्राइस चली गई थी। अगर पिछले 8 से 10 दिनों में बात करें इस कॉइन ने 200% से ज़्यादा का मूव लिया है और अभी एक अच्छे लेवल को मेंटेन किया हुआ है। तो आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, कहाँ पर आपको सेल आउट करना है, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 4.4 USD से ऊपर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है। हालांकि इस कॉइन ने 4 USD से 6.2 USD वाला एरिया ट्राई किया था और उसके बाद से बड़ा डंप, हमें बड़ा करेक्शन देखने को मिला है, क्योंकि इस टाइप का करेक्शन नॉर्मली देखने को मिलता है। डेली का चार्ट ओपन किया है तो यहाँ पर अगर देखें तो पिछले 3-4 दिन पहले इस कॉइन ने ऑलमोस्ट 100% से ज़्यादा का मूव लिया था, जिसमें इसने 2.2 USD वाले एरिया से 4.7 से ऊपर वाले लेवल को ट्राई किया था। उसके बाद थोड़ा करेक्शन देखने को मिला, प्राइस जो है वो 3.2 USD तक आ गई थी और कल से अभी तक अगर बात करें तो 3.3, 3.4 USD वाले एरिया से इसने 6.2 वाला एरिया ट्राई किया, ने 90% से ज़्यादा का मूव लिया है अभी जिस लेवल पर चला गया था। रिसेंटली अगर पिछले 8-10 दिनों पहले के प्राइस की बात करें तो 1.6 वाला लेवल था, वहाँ से 6.2 वाला लेवल इस कॉइन ने ट्राई किया। ऑलमोस्ट 300% से ज़्यादा की रिकवरी इस कॉइन ने की है और नए लेवल्स को ऑलमोस्ट एक साल का इसने अभी तक का पिछले 1 ईयर का हाईएस्ट लेवल ट्राई किया है। हालांकि इसका ऑल टाइम हाई की अगर बात करें वो लिस्टिंग के टाइम पे 30 USD था, उसके बाद 23 USD वाला लेवल सेकंड टाइम इसने ट्राई किया था, तो उससे अभी भी बहुत नीचे ये कॉइन ट्रेड कर रहा, लेकिन अपने बॉटम से अच्छी रिकवरी इस कॉइन ने की है और आप लोगों ने इस कॉइन के थ्रू अच्छा प्रॉफिट जो है पहले भी जनरेट किया है और अभी भी अगर आपने होल्ड किया हुआ है, अगर आपके पोर्टफोलियो में कॉइन ऐड है तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। रिसेंटली 2 मई को मैंने इस कॉइन से रिलेटेड टारगेट शेयर किए थे, जहां पर आपको टारगेट बताया था। प्राइस 4 USD का अराउंड ट्रेड कर रहा था ये। मैंने टारगेट्स बताए थे 4.1 और 4.25 वाले लेवल पर सेल आउट करना था ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वालों को, और 4.4 USD से ऊपर वाले लेवल पर 100% पार्ट शॉर्ट टर्म वालों को सेल आउट करना था। दूसरी चीज़ मैंने ये भी बताई थी कि अगर आप चाहते हैं कि आप 2-4 दिन, 8 दिन, 10 दिन और होल्ड कर सकते हैं, आपको और थोड़ा सा प्रॉफिट चाहिए, तो यहाँ से इस कॉइन की प्राइस ईजिली 5 USD से ऊपर वाले लेवल को 2-3 दिन में ट्राई कर सकती है। उसके चांसेस बन रहे हैं क्योंकि इस टाइप के सिनारियोज हैं। यहाँ पर वॉल्यूम इस कॉइन को मिल रहा है, जो ब्रेकआउट हो रहा है उसको सपोर्ट कर रहा है वॉल्यूम, और एक अच्छे लेवल पर सपोर्ट भी इस कॉइन को मिल रहा है और बैक टू बैक ब्रेकआउट है, और बैक टू बैक ब्रेकआउट में चांसेस बन रहे हैं कि ये नए लेवल्स को और ट्राई करेगा। तो 5.2 तो छोड़िए, इस कॉइन ने 6.2 USD वाले लेवल पर चला गया। तो जिन लोगों ने उस वीडियो को देखा होगा उन लोगों को पता है कि किस टाइप से मैंने आपको टारगेट्स बताए थे। 2-3 चीज़ें मैंने आपको बताई थी। बहुत सारी, देखिए बहुत सारी चीज़ें रहती है, सभी के अलग अलग होल्डिंग पीरियड्स रहते हैं, सभी की कंडीशन अलग रहती है। कोई 2 से 4 दिन के लिए ट्रेड करता है, कोई 10-15 दिन के लिए के होल्डिंग पीरियड से ट्रेड करता है, कोई मंथली बेसिस पर ट्रेड करता है, या कोई लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से। तो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, पार्ट में बताता हूँ कि कौन किस पर्सपेक्टिव से होल्ड कर रहा है, उसके लिए क्या टारगेट रहेगा। तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वालों का टारगेट था 4.1, और सेकंड जो 30% पार्ट 40% पार्ट में बचा रहा था उस पार्ट का टारगेट मैंने आपको और भी आप चाहें तो 4.4, 4.5 तक का बढ़ा सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म वालों को भी बताया था कि अगर रिसेंट बाइंग है आपकी तो आप 5 USD तक से ऊपर वाले लेवल का टारगेट रख सकते हैं। अभी अगर बात करें, आपने उस टाइम सेल आउट किया नहीं किया कोई बात नहीं है, और अभी अगर आपने बाय किया है, चाहे वो 4 USD वाले लेवल पर हो या फिर रिसेंटली जो प्राइस यहाँ पर इसने नीचे वाले लेवल को ट्राई किया था, जिसमें इसने ऑलमोस्ट जो प्राइस है वो 3.3, 3.4 USD पर चली गई थी, तो उस लेवल पर अगर आपने बाय किया अंडर 4 USD भी, तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। तो फर्स्टली तो आपको जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वाले हैं, देखिए करेक्शन हो रहा है, लेकिन ये थोड़ा बहुत ऊपर वाले लेवल को आज या कल थोड़ा बहुत ट्राई कर सकते हैं। देखिए 6.2 को तो अभी ट्राई नहीं करेगा, 2-4 दिन 6 दिन ट्राई नहीं करेगा, लेकिन कुछ एरियाज है, 2-3 एरियाज मैं आपको बताऊंगा, उनको ट्राई कर लेगा। फर्स्ट एरिया है 4.5 वाला लेवल और सेकंड है 4.75 वाला लेवल। इन दो लेवल्स को ये नाइट के टाइम में या कल ट्राई कर लेगा, जिसमें आपको 70-30 के रेशो में सेल आउट करना है। जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वाले जिनकी रिसेंट बाइंग है और क्विक प्रॉफिट अर्न करने के पर्सपेक्टिव से 20, 30, 40% के टारगेट से बाई किया है, तो वो 4.5 और 4.75 दो लेवल्स पर 70-30 के रेशो में सेल आउट करेंगे। दूसरा जो शॉर्ट टर्म वाले हैं और रिसेंट बाइंग है, चाहे 3.4, 3.5, 3.8 की बाइंग है या पहले की भी बाइंग है, तो आप 5.2 USD के अराउंड सेल आउट करेंगे। अगर पहले सेल आउट नहीं किया है तो आपके पोर्टफोलियो में ऐड होगा तो अभी आप 5.2 USD पर जैसे ही वापस प्राइस जाती है और चली जाएगी, इजीली चली जाएगी। हर बार मैं आपको बताता हूँ कि आपको सेल लिमिट ज़रूर लगा देनी है, क्योंकि सेल लिमिट से हमें बहुत सारे benifits रहते हैं। अगर आप सेल लिमिट नहीं लगाते हैं तो जैसे किसी कॉइन में ब्रेकआउट हुआ, आप वॉच भी कर रहे हैं लेकिन आप उसको सेल नहीं करेंगे, आपको 10% का प्रॉफिट हो रहा, फिर आपको 20% का प्रॉफिट होगा, ब्रेकआउट हो रहा कॉइन में, फिर थोड़ा सा डगमगाएगा कॉइन, फिर मूव लिया 30, 35, 40% का आपको प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन आप सेल नहीं करेंगे, आप और वेट करेंगे, नहीं मुझे और प्रॉफिट चाहिए, मैं 50% का प्रॉफिट लूँगा, 60। आपको पता ही नहीं है कि कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है, किस वजह से ब्रेकआउट हो रहा है, वॉल्यूम मिल रहा है नहीं मिल रहा, फेक ब्रेकआउट है क्या, कुछ भी आपको पता नहीं, लेकिन बस आप वेट कर रहे हैं। तो एक एरिया पर जाएगा, वहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा और एक सडन डंप, तो आपको जो प्रॉफिट हो रहा था वो भी पूरा चला जाएगा। 10% या 15% पर आप फिर सेल आउट करेंगे। तो इसलिए आपको पहले से सेट करना है किस लेवल पर आपको सेल करना है, कितना प्रॉफिट लेकर आपका 20% का टारगेट है, 30% का टारगेट है, उस टारगेट पर आपको पहले ही सेल लिमिट लगाकर बिल्कुल बेफिक्र हो जाना है। तो इसलिए आपको यहाँ पर 5.2 के अराउंड में सेल लिमिट लगा देनी है। दूसरा, जो लॉन्ग टर्म वाले हैं उनको लॉन्ग टर्म में होल्ड रखना है। जब प्राइस मैंने आपको बताया था कि इसकी प्राइस जब 8 या 10 तक जाती है और अगर आपकी 2.3 2.5 के अराउंड की बाइंग है तो वहाँ पर आपको कुछ पार्ट सेल आउट कर देना। और जिन लोगों ने एंट्री नहीं ली थी उनको अभी एंट्री नहीं लेना, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा आपके लिए एंट्री लेना। तो अभी वेट करें, अच्छा लेवल अगर आता है, अंडर 3 USD मिलता है अगर ये कॉइन, क्योंकि अब अच्छा खासा ब्रेकआउट है तो हम मिनिमम 50-60% के करेक्शन का तो वेट करेंगे। तो अंडर 3 USD मिलता है और उससे भी नीचे मिलता है तो उस लेवल पर हम ट्राई करेंगे बाइंग की। बाकी जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर हैं वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग को मैनेज कर पाएँ। वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। जो भी इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Thank you.